So hey guys welcome to ideal TechGuru मेरा नाम विवेक है। सो, दोस्तों excel के इस वीडियो सीरीज में हमने लास्ट क्लास में जो है wrap text and merge and center के जो है बारे में जो है डिस्कस करा था। तो आई होप जो है उनका आप प्रैक्टिस क्यों होगा और उनका जो है कंसेप्ट आपको क्लियर होगा। अब हम उनसे आगे बढ़ेंगे और आज के इस वीडियो में मैं आपको होम टैब के अंदर जो है नंबर हमारा जो सेक्शन है उसके अंदर date formatting, time formatting and currency formatting के बारे में जो है बताने जा रहा हूँ। सो, आज के इस वीडियो में मैं आपको बेसिकली अपने डेटा पे जो है डेट या टाइम या करेंसी जैसा फॉर्मेटिंग के बारे में जो है बताने जा रहा हूँ। सो, कैसे हम अप्लाई करेंगे ये फॉर्मेटिंग और क्या-क्या हम इसमें कर सकते हैं वो हर एक चीज़ जो है स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे जो है हम सीखने जा रहे हैं। सो, एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। सो, चलिए बिना टाइम गवाए जो हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। सो, यहाँ पे डेट, टाइम और करेंसी इस तीनों पे जो है हम फॉर्मेटिंग अप्लाई करके देखेंगे अलग अलग। सो, इसके लिए हमारे पास कुछ डमी डेटा है और इसी पे जो है हम ये सारा काम जो है सीखेंगे। सो, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं करेंसी से। सो, करेंसी में मैं क्या चाहता हूँ कि यहाँ पे जो हमारे पास करेंसी है इस पे इसके पीछे जो है या तो रुपीज या तो डॉलर का जो है सिंबल हो जाए और लास्ट में जो है डॉट के बाद जो है हमारा जो दो डिजिट है आई मीन जीरो जीरो ऐसा कुछ जो है दिखे। आई मीन मैं अपने इस नॉर्मल से डेटा पे, नॉर्मल से टेक्स्ट पे जो है करेंसी जैसा जो है फॉर्मेटिंग लेके आना चाहता हूँ। अगर हमें कभी रिक्वायर्ड हुआ अपने टेबल में कि कितना रुपया बन रहा है, कितना करेंसी बन रहा है, तो उसको जो है वैसा दिखाना चाहिए, हमें वैसा दिखना चाहिए कि ये करेंसी है। तो यहाँ पे बेसिकली हमें अगर कुछ ऐसा ऐड करना है तो अगेन वही बात है, आप अपने पूरे डेटा को सेलेक्ट करो जहाँ पे ये फॉर्मेटिंग अप्लाई करना है और देन होम टैब के अंदर आपको नंबर वाले सेक्शन में देखो यहाँ पे नंबर सेटिंग का जो है ऑप्शन मिलेगा, number format. तो इस पे आप जैसे क्लिक करोगे तो एक format सेल का जो है ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखेगा। सो इसके अंदर आपको बहुत सारे जो है ऑप्शन मिलेगा कैटेगरी के अंदर। तो कैटेगरी में जो है सबसे लास्ट में, सॉरी सबसे लास्ट में नहीं, हमारा यहाँ पे देखो करेंसी नंबर के नीचे, तो आप करेंसी पे क्लिक करोगे सो करेंसी के अंदर जो है आपको कई सारे और ऑप्शन मिलते हैं। तो यहाँ पे जो है आपको सबसे पहले सिंबल दिखेगा, तो आप यहाँ पे जो है सिंबल सेलेक्ट कर सकते हो। अभी हमारा रुपीज़ का सिंबल है और इस पे आप क्लिक करोगे तो देखो कई सारे जो है सिंबल दिख जाएंगे, जिसमें आपको अमेरिकन डॉलर वगैरह हर चीज़ मिल जाएगा, बिटकॉइन। तो आपको कौन सा रिक्वायरमेंट है वो जो है आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल मुझे रुपीज़ का करेंसी चाहिए तो वो जो है हम यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद हमारे पास जो है यहाँ पे एक और ऑप्शन है decimal प्लेस, जो कि हमें ये बताता है कि डॉट के बाद जो हमें कितना जीरो रखना है। सो यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो आपको टू रहेगा। अगर डॉट के बाद आप कोई जीरो नहीं रखना चाहते तो इसको जीरो कर दो, तो आपका जो बैलेंस है वो ऐसे उसके पहले जो है बस रुपीज़ जो है लग जाएगा। आप जो इसका प्रीव्यू यहाँ पे भी देख सकते हो सैंपल के अंदर, और जैसे इसको इंक्रीज करोगे तो डॉट के बाद कितना जीरो आपको दिखेगा वो आपको जो है यहाँ पे दिख जाएगा। तो ये जो है हमारा प्रोसेस है।
जिसके मदद से जो है हम decimal को जो है इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो है कुछ और ऑप्शन है निगेटिव नंबर्स के लिए। अगर आपके पास निगेटिव नंबर आता है तो उसको आप जो है किस वे में जो है शो कराना चाहते हो तो ये आप यहाँ से जो है सेलेक्ट कर सकते हो। और देन ये सारे ऑप्शन करने के बाद जो है सिंपली आप ओके पे क्लिक करो तो देखो इसके पीछे जो है हमारा ये फॉर्मेटिंग अप्लाई हो चुका है। अभी जो है हमारे इसके पीछे रुपीज़ का जो है सिंबल आ चुका है और यहाँ पे जो है हमारा ये देखने में सही लग रहा है। तो इस तरीके से जो है आप अपने डेटा पे जो है करेंसी का फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हो। अभी यहाँ पे क्लिक करोगे, आई मीन यहाँ पे सेलेक्ट करोगे तो इस पर कौन सा फॉर्मेटिंग अप्लाई हो चुका है वो आप जो है नंबर के अंदर यहाँ से भी जो है देख सकते हो। और अगर आपको फॉर्मेटिंग हटाना है, अब आप चाहते हो कि ये पहले जैसा था या इस पर कोई फॉर्मेटिंग ना हो, तो सिंपली आप यहाँ पे भी जो है ड्रैग पे क्लिक करोगे और जनरल का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक कर दोगे तो वो पहले जैसा हो जाएगा। अगेन इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक और ऑप्शन है हमारा करेंसी का, तो जो सेटिंग हमने वहाँ से सेव करा था वो सेटिंग जो है अभी हमारे पास है। तो डायरेक्ट इस पर मैं क्लिक करूँगा तो वैसा ही सेटिंग जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। सो इस ड्रॉप डाउन में जो है हमें कुछ और भी ऑप्शन मिलते हैं तो उनके बारे में जो है हम इन फ्यूचर में बात करेंगे। फिलहाल जो है आपको जनरल और करेंसी इस दोनों के बारे में जो है क्लियर होगा। फिलहाल मैं इसको जनरल करना चाहता हूँ तो जनरल पे क्लिक करूँगा तो ये जो है जनरल हो जाएगा। ओके, सो आई थिंक यहाँ तक जो है चीज़ें क्लियर होगा। उसके बाद यहाँ पे मैं टेक्स्ट सेलेक्ट करके रखता हूँ। इसके बाद मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे जो है कॉमा आ जाए, जैसे हम फोर थाउजेंड लिखते हैं तो फोर देन जो है कॉमा, तो ऐसा अगर कुछ ऐड करना चाहते हो तो यहाँ पे देखो नंबर के अंदर जो है कॉमा स्टाइल है। सो कॉमा स्टाइल बेसिकली आपको कुछ इस तरीके का जो है फॉर्मेटिंग करके देगा। सो अगर यहाँ पे एक और नंबर मैं इंक्रीज करता हूँ, जैसे फोर थाउजेंड है, इस पर एक और जीरो दूंगा तो फोर्टी थाउजेंड हो गया, तो फोर्टी के बाद जो है हमारा कॉमा होगा। सो उस तरीके से जो है हमारा फॉर्मेटिंग यहाँ पे अप्लाई होगा। सो यहाँ से अनडू कर लेता हूँ, आई मीन पहले जैसा। सो ये कॉमा है और अगर आप कॉमा रिमूव करना चाहते हो तो सेलेक्ट करने के बाद जो यहाँ पे आने के बाद सिंपली जनरल पे जो है क्लिक करोगे तो ये जो है जनरल हो जाएगा। और ये जो कॉमा का सेक्शन है ये बेसिकली यहाँ पे आने के बाद जो है आपको अकाउंटिंग का भी ऑप्शन मिलेगा, इस पर भी क्लिक करके जो है आप ये फॉर्मेटिंग ला सकते हो। तो यहाँ पे जो है हमें तीन ऑप्शन जो है अब तक क्लियर हो चुका है, जनरल, नंबर और अकाउंटिंग। अगेन इसको हम जनरल करते हैं। अब मैं चाह रहा हूँ कि जो हमारा फोर थाउजेंड है उसके बाद जो है डॉट के साथ जो है कुछ पॉइंट का वैल्यू दिखे, डॉट जीरो जीरो ऐसा कुछ ऐड करना चाहता हूँ। मैं इसके लास्ट में जो है पॉइंट के साथ जो है जीरो ऐड करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे देखो increase decimal का हमें जो ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर अगर फर्स्ट टाइम क्लिक करेंगे तो सेलेक्टेड डेटा के अंदर जो है आपको एक वैल्यू जो है इंक्रीज होता नजर आएगा। अगेन क्लिक करेंगे एक और वैल्यू इंक्रीज होगा, अगेन इंक्रीज करेंगे एक और वैल्यू जो है हमारा इंक्रीज होगा दशमलव के बाद। उसके बाद उसको डिक्रीज करना है तो इस पर क्लिक करो तो ये डिक्रीज होता रहेगा और कब तक डिक्रीज होगा, जब तक कि पूरा decimal जो है हमारा रिमूव नहीं हो जाए। यही सेम काम जो है आप ड्रॉप डाउन पे आओ और यहाँ पे नंबर का जो है ऑप्शन है इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे जो है आपको सेम काम मिलेगा, लेकिन यहाँ पे डॉट टू डिफ़ॉल्ट वैल्यू के साथ जो आपको जाना पड़ेगा।
आई मीन डॉट के बाद जो है दो डिफ़ॉल्ट वैल्यू यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो आपको ये नंबर वाला सेक्शन भी जो है क्लियर होगा। सो ये हमारा जो है ओवरऑल करेंसी पे जो है हम ये सारे फॉर्मेटिंग अप्लाई करके देख सकते हैं। देन हम बात करते हैं टाइम के लिए, तो यहाँ पे हम जो इसको सेलेक्ट करते हैं और इस सेक्शन को अगेन ओपन करते हैं number format पे। तो यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे कैटेगरी के अंदर जो है देखो हमारे पास जो है टाइम का एक ऑप्शन मिलेगा। तो टाइम पे आएंगे और किस तरीके का जो है आप टाइम शो कराना चाहते हो, बेसिकली वो टाइम जो है आप यहाँ पे सिलेक्ट करोगे। सो ए एम पी एम अगर आप सिलेक्ट कराना चाहते हो तो ये इसमें जो है आपको प्रॉपर आवर्स, मिनट और सेकेंड भी दिखेगा। और ए एम पी एम कुछ इस तरीके का शो कराना चाहते हो तो ये, अदरवाइज आपको यहाँ पे और भी ऑप्शन है। और सिर्फ आप जो है आवर्स और मिनट शो कराना चाहते हो तो ये सिलेक्ट करोगे। और लोकेशन भी यहाँ पे जो है आप सेलेक्ट कर सकते हो। बाय डिफ़ॉल्ट जो है यहाँ पे इंग्लिश इंडिया होगा। सो ये दोनों सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आप ओके पे क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे टाइम आ जाएगा, टाइम जो है कन्वर्ट हो जाएगा। और जो फॉर्मेटिंग आपने अप, वहाँ पे सेव किया होगा वो फॉर्मेटिंग जो है यहाँ से भी जो है आप अप्लाई कर सकते हो, ये टाइम वाला सेक्शन। सो आप इस पर क्लिक करोगे तो हमारा जो है इस तरीके से जो है टाइम यहाँ पे शो हो जाएगा। सो ये हमारा जो है टाइम का सेक्शन है और टाइम के अंदर आपको देखो यहाँ पे प्रीव्यू भी दिख रहा है। तो यहाँ पे जो भी हमें ऑप्शन मिलता है उसका प्रीव्यू उसके नीचे भी आपको देखने को मिलेगा कि किस तरीके से जो हमारा टाइम होगा। और अगर कस्टम ऐसा करना चाहते हो खुद से, इसका जो है अलग डिज़ाइन चाहिए आपको, टाइमिंग ऐसा नहीं है, तो आप अगेन इस पर आओ और यहाँ से जो है आप अपना फॉर्मेटिंग सेलेक्ट करके ओके पे क्लिक कर दो, वैसा format जो है हमारा यहाँ पे रेडी हो जाएगा। तो ये हमारा जो है टाइम सेक्शन हो गया। देन हमारा सेम उसी तरीके से डेट का सेक्शन है, डेट को सेलेक्ट करा, इस पे आएंगे तो देखो यहाँ पे डेट का जो है हमें ऑप्शन मिलेगा। एक है हमारा शॉर्ट डेट, अगर आप शॉर्ट में आई मीन डे, मंथ और ईयर शो कराना चाहते हो जो कि अभी हमारे पास है, तो आप सिंपली इस शॉर्ट डे पे क्लिक करोगे तो वो पहले से था तो इसलिए हमारा ऐसा दिख रहा है। अगेन इस पर क्लिक करते हैं तो हमारे पास एक लॉन्ग डे है, आई मीन डेट, देन जो है मंथ का नाम और देन जो है ईयर। इस पर क्लिक करो तो देखो ऐसा जो है फॉर्मेटिंग हमें दिख रहा है, डेट, मंथ का नाम और देन जो है ईयर। अगेन अभी मैं शॉर्ट पे करूंगा तो देखो अब आपको जो है शॉर्ट का भी जो है क्लियर होगा कि शॉर्ट डेट क्या करता है। तो ये हमारा शॉर्ट डेट, देन जो है हमारा ये लॉन्ग डेट। और यहाँ पे हम अगर इस सेक्शन में आएंगे तो हमारे पास format सेल में जो है डेट का भी ऑप्शन है और डेट में हमें जो है डिफरेंट डेट का जो है ऑप्शन मिल रहा है। सो आप इसमें से जो है कोई भी डेट format जो use कर सकते हो, लाइक आप कौन सा डे है वो भी जो है यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हो अगर डे के साथ शो कराना चाहते हो। और यहाँ से आप जो है अपना लोकेशन और कैलेंडर टाइप ये भी जो है आप सेलेक्ट कर सकते हो अगर चेंज करना है तो। और सिंपली यहाँ से ओके पे क्लिक करोगे तो डेट के साथ जो है कौन सा डे है वो भी जो है आपको यहाँ पे अभी देख रहा है। तो ये हमारा जो है डे डेट का सेक्शन हो चुका है। और आप किसी भी डेटा पे जो है आप कस्टमाइज अपना सारा इन्फॉर्मेशन जो है ऐड कर सकते हो, आई मीन format अप्लाई कर सकते हो कस्टमाइज। सो कस्टमाइज के लिए जो है नंबर पे क्लिक करना और कस्टम का यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, कस्टम पे आएंगे तो यहाँ पे जो है आप अपने अकॉर्डिंग जो है डेटा को जो है शो करा सकते हो, किस तरीके का जो है डेटा चाहिए। जैसे मैं चाहता हूँ कि मुझे बस टाइप में जो भी लिखा है उसको हटाऊंगा, तो मैं चाहूँगा सिर्फ डेट देन मंथ और देन ईयर देखे, तो D D then hyphen then M M then hyphen और then Y Y Y year अगर हमें शो कराना है, और अगर हमें सिर्फ 23 ही शो कराना है लेट्स रिज्यूम ऐसा, तो वाई वाई यूज करूँगा। सो ये हमारा जो है format हो गया और ओके पे क्लिक करूँगा तो देखो ये हमारा जो है कस्टमाइज format हो गया। तो आप टाइम पे भी कस्टमाइज यूज कर सकते हो, करेंसी पे भी या डेट पे भी, किसी भी डेटा पे जो है आप कस्टमाइज फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हो। सिंपली नंबर पे आना है, कस्टम पे आना है और यहाँ पे जो है आप अपना कस्टम टाइप जो है यूज कर सकते हैं। लेट्स अज्यूम मैं इसी डेटा में जो एक और चीज़ मैं ऐड करना चाहता हूँ कि डे, मंथ, ईयर और फिर से हमें जो है डे शो कराना है। बेसिकली हम ऐसा कैलेंडर कभी use नहीं करते हैं, तो सिंपल हाइफन और डी डी use करेंगे तो ओके करेंगे तो देखो डेट, मंथ, ईयर और देन डेट। तो ये हमारा जो है कस्टमाइज है जिसके मदद से जो है हम अपने अकॉर्डिंग जो है पूरे डेटा को जो है यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। तो आई थिंक इसमें से जो है हमने नंबर ब्लॉक के अंदर बहुत सारे टर्म्स के बारे में जो है डिस्कस कर लिया और बाकी जो टर्म्स रह गया है उनके बारे में जो है हम इन फ्यूचर में बात करेंगे कि उसका use क्या है और कहाँ पे करेंगे। फिलहाल इतना चीज़ जो है आपको क्लियर होगा और इसका जो है आप खुद भी प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि प्रैक्टिस इज़ द की। जब तक आप प्रैक्टिस करेंगे नहीं तो समझ में नहीं आएगा। सो प्रैक्टिस कीजिए और हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इनसे आगे के टॉपिक के साथ।